इंस्टाग्राम में नोटिफिकेशन को कैसे बंद करते हैं तो दोस्तों आगर इंस्टाग्राम की नोटिफिकेशन से परिशान है बार-भार आपको लुक्त करना है तो उसके लिए मैं आपको सलूशन बताने वाला हूं सबसे लिए हम चले आते हैं अपने इंस्टाग्राम एप के अंदर में जाने के बाद में उपर आपको पहले अपनी प्रोफाइल वाले बटन पर क्लिक कर दीजे करने के बाद में आपको ऊपर थ्री लाइन दिख रही है उस पर क्लिक कर दीजे इसमें जाने के बाद में नीचे आप आएंगे सेटिंग का उप्षन उस पर चले आईए जाने के बाद में दोस्तों यहां पर नोटिफिकेशन के एक उप्षन दिख रहे हैं इस पर क्लिक कर दीजे यहां पर आपको सबसे पहले दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि 6-7 घंटे के लिए या आप कहीं मीटिंग में और आप चाहरे हैं कि नोटिफिकेशन बंद कर देना है थोड़ी देर के लिए तो यहां पॉस ऑल का उप्षन इस पर क्लिक कर दीजे यहां पर आपको ऑप्षन मिलेगा 15 सेकंड के लिए एक घंटे के लिए या फिर दो घंटे तो जो अब यह आपको सही लग रहा है उस हिसाब से आप उसको सैट करके क्लिक कर सकते हैं जैसे एक घंटे के लिए हमने सब बंद कर दिया तो यह हमारा पॉस हो गया अगर इसको आपकी नोटिफिकेशन फिर से चालू जाएं अब आप चाहते हैं कि सिर्फ पोस्ट और स्टोरी और कमेंट्स की हमें अगर नोटिफिकेशन ना है तो सेगेंड ऑप्शन यहां पर दिया गया है उसके आपको क्लिक कर देना है इसके बाद में क्या आपकी नोटिफिकेशन नहीं चाहते हैं अगर कोई कमेंट कर रहा है आपको बार बार कमेंट्स की नोटिफिकेशन आ रह आएगा अगर आप चाहते हैं इसमें से कुछ चीज़े ओन करना तो अपने हिसाब से इसको और मेंट करते हैं तो ही नोटिफिकेशन आएगी तो आप यहां से ओन आफ कर सकते हैं जैसे कमेंड लाइक पिंस वगएर अगर आप ओन आफ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इस तरह से फ्रॉम इंस्टाग्राम को एक ऑप्शन है जिसमें आपको रिमाइंडर्स हो गया प्रोडक्ट अनॉंस्मेंट हो गया कोई एडवर्टाइज है उसकी नोटिफिकेशन इनको भी आप ऑन ओफ कर सकते हैं जिससे आपको वह सारी चीजें नहीं परिशान करेंगी जो नोटि